Target with Alok online institute की तरफ से स्टार्ट की गई सुपर टेट दो हज़ार बीस की सफल यात्रा में मैं संदीप तिवारी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। हम लोगों ने एक यात्रा, एक जर्नी स्टार्ट की जिसमें आपका सहयोग, आपका साथ होना बहुत अनिवार्य है। सुपर टेट दो हज़ार बीस जिसकी सारी ऊर्जा आप हैं और आपके ही मार्गदर्शन पर, आप ही के जो है प्रेरित होने पर हम लोगों ने संस्थान इस संस्थान के द्वारा इस बैच की स्टार्टिंग करी है। और मैं चाहता हूं कि आप सब लोग अधिक से अधिक संख्या में जुड़कर इस बैच को पूरी तरह से सफल बनाएं और सफल बनाने के साथ साथ अगर आप अपने करियर को भी सजोना चाहते हैं, अपनी चीजों को जो है सेट करना चाहते हैं, जो कि आप सुपर टेट के थ्रू एक टीचर बनने का सपना सजो रहे हैं, देख रहे हैं, तो उसमें आप लोग जो है अपनी इस सफल यात्रा में हमारे साथ जुड़िए और जुड़ने के साथ साथ सुपर टेट दो हज़ार बीस को सफल बनाएं। तो मैं संदीप तिवारी एक बार फिर से target with Alok online institute की तरफ से आप सभी का स्वागत करता हूं सुपर टेट दो हज़ार बीस की इस जर्नी में। चलिए स्टार्ट करते हैं इस यात्रा को। जैसे कि सबसे पहले हम यात्रा स्टार्ट करने से पहले, मतलब इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को इस बात की जानकारी देना आवश्यक समझता हूं, क्योंकि हम सब लोग के पास इतने सारे मैसेज आते हैं, इतनी सारी जो है इंफॉर्मेशन लेने के लिए तमाम सारे आपके संदेश आते रहते हैं, जिसमें आप सबको हमसे जुड़ने का माध्यम ढूंढना पड़ता है। हालांकि लगातार संस्थान की तरफ से जो प्रक्रिया चलती है उसमें आपको जो है सूचित किया जाता है कि हमसे जुड़ने का सिस्टम क्या है, तरीके क्या हैं। इसके लिए हम सब जो भी हमारे वीडियोस बनते हैं पब्लिक, उसमें देखिए स्क्रॉलिंग पर एक पट्टी चलती रहती है, उस पर भी नंबर्स आपको इंडिकेट किए जाते हैं। आप उस नंबर पर भी बात करके थोड़ा सा पेशेंस बना करके, मैं बार बार इस बात को आपको दोहराऊंगा <clears throat> कि आप पेशेंस बना करके बात करें, आपको सूचना दी जाएगी, आपको बैच से जुड़ने का सिस्टम बताया जाएगा। हम लोग भी अपने तमाम सारे टीचर्स अपने साथ जब भी क्लास लेकर आते हैं तो एक सिस्टम आपको इसका बताने की प्रयास करते हैं, और इसलिए बताते हैं क्योंकि जिससे कि आप किसी भी प्रकार के कंफ्यूजन में ना आए। तो हम लोग यहाँ पर एक नंबर प्रोवाइड करते हैं जो पूरी तरह से व्हाट्सएप नंबर होता है। आप यहाँ पर केवल संदेश भेज सकते हैं। इस नंबर को अपने फोन में इंस्टॉल आपने सेव करना होता है। सेव करने के बाद आप इस पर एंट्री फॉर सुपर टेट करके आप जैसे इस नंबर पर मैसेज करेंगे, संस्थान की तरफ से आपको जो है आ, संस्थान की तरफ से आपको सूचना देने का पूरा प्रोसेस, पूरा सिस्टम यहाँ पर स्टार्ट कर दिया जाता है, आपसे संपर्क किया जाता है। जो भी सिस्टम में सिस्टम से जुड़ने का तरीका होता है। नंबर मैं रिपीट करूंगा, nine one two five four two three nine three six. This is the authentic number from the T W A, Target with Alok online institute की तरफ से आपका एक ऑथेंटिक नंबर है जो आपका व्हाट्सएप नंबर है। आप इस नंबर को सेव करके हमसे जुड़ने की प्रक्रिया में शामिल हो सकते हैं। कल की स्टार्ट की गई यात्रा जो हम लोगों ने कल स्टार्ट किया था सुपर टेट के लिए, मैथमेटिक्स जिसकी क्लास हम लोग यहाँ पर करते हैं, मैथ्स की क्लास में हम लोगों ने यहाँ पर एक जर्नी की प्लानिंग करी थी और मैंने आपसे कहा था कि कुछ चीजें हम यहाँ पर इसी सेशन में फिनिश करेंगे। मैथ्स में आपने देखा कि महत्वपूर्ण भूमिका थी जो पहला चैप्टर है आपकी आंकिक योग्यता, जो आपकी न्यूमेरिकल एबिलिटी है। न्यूमेरिकल एबिलिटी का जो पहला पार्ट मैंने आपसे डिस्कस किया कि वर्ग करना न्यूमेरिकल एबिलिटी का बहुत ही महत्वपूर्ण भाग होता है। उसी प्रक्रिया में आज मैं आपसे डिस्कस करूंगा वर्गमूल ज्ञात करने की वह प्रक्रिया जिससे कि आप प्रश्नों को आसानी से जल्दी से हल कर सके, उत्तर ज्ञात कर सके और साथ साथ इस श्रृंखला में जो हम लोग यहाँ पर न्यूमेरिकल एबिलिटी का जो पार्ट पढ़ रहे हैं तो उसमें कुछ एक सेशन, कुछ एक कॉन्सेप्ट, कुछ एक पार्ट अपना कंप्लीट करने की पूरी कोशिश यहाँ से कर सके। और मेरा उद्देश्य सार्थक होगा अगर आप में से कोई भी यहाँ पर इस चीज को सीखता है, अगर दो चार परसेंट भी सीख कर जाते हैं तो मैं समझूंगा कि मेरा पढ़ाना सार्थक हुआ। शुरुआत करते हैं हम लोग इस सेशन की, जिसमें हम लोग यहाँ पर इस मैथ्स के सेशन में न्यूमेरिकल एबिलिटी का पार्ट है जिसको हम लोग यहाँ पर वर्गमूल कहेंगे। मैं यहाँ पर ये चीजें पहले से भी प्लान करके रखा हूं कि आपका वर्गमूल आज आपकी क्लास में पढ़ाया जाएगा। वर्गमूल एक ऐसा पार्ट होता है जो काफी कंफ्यूज करता था। हम भी जब पढ़ते थे एकेडमिक में तो वर्गमूल ज्ञात करने के दौरान बड़ी कंफ्यूजन, बड़ी प्रॉब्लम आया करती थी। फैक्टराइजेशन से, गुणनखंड विधि से हम लोग यहाँ पर वर्गमूल ज्ञात करते थे, भाग विधि से, और एक बड़ी समस्या को फेस किया करते थे। उसमें जो है सेट करना, नंबर को पेयरिंग करना बड़ी ही प्रॉब्लम का विषय होता था। आप सब जानते हैं कि नंबर जितने क्रिटिकल होते चले जाते हैं उतना ही वर्गमूल, और हमारे इस कंपटीशन के एनवायरनमेंट में आप वर्गमूल की इंपॉर्टेंस को इग्नोर नहीं कर सकते। केवल वर्गमूल चैप्टर आंकिक योग्यता पर नहीं, आप मेंसुरेशन पर भी और तमाम तरह के चैप्टर्स में जहां पर वर्ग वर्ग की करने की प्रक्रिया होगी वहां पर वर्गमूल आपसे पूछा जाता है। और मैं आपको कंप्यूटर होने के नाते, एक कंपटीशन का जो है माहौल समझने के नाते मैं आपको इस बात की श्योरिटी लेता हूं कि जो भी वर्गमूल आपसे ज्ञात करने को कहेगा अधिकतर वह सब की सब परफेक्ट स्क्वायर नंबर पर डिपेंडेंट वर्गमूल होंगे। आप वर्गमूल जब ज्ञात करने जाएंगे तो आप वर्गमूल के बारे में थोड़ा सा पहले जानकारी रख लीजिए, इसके बाद फिर हम डिस्कस करते हैं कि हमें क्या करना है। तो मैं आपको थोड़ी सी जानकारी बताता हूं कि वर्गमूल में हमें किस प्रकार का फेस करना पड़ता है, क्या स्ट्रैटेजी होती है। आपने कल जैसे पढ़ा कि एक मेरे पास संख्या थी, एक मेरे पास संख्या थी और किसी ने कहा कि उस संख्या का आप कर दीजिए वर्ग, तो हमने किया वर्ग। वर्ग करने से संख्या की पावर दो लगी, संख्या की पावर दो लगी, मतलब संख्या को संख्या से गुणा किया गया तो संख्या अपने का एक स्क्वायर जनरेट कर दी। अगर किसी ने हमें इस स्क्वायर संख्या को, जो ये संख्या हमारे पास है, ध्यान दीजिएगा, यह आपकी अब नॉर्मल संख्या नहीं रह गई, यह आपकी परफेक्ट स्क्वायर संख्या हो गई, परफेक्ट स्क्वायर नंबर हो गई। परफेक्ट स्क्वायर नंबर का अर्थ होता है पूर्ण वर्ग संख्या। आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं पूर्ण वर्ग संख्या के बारे में, नहीं भी जानते तभी धीरे धीरे आप सीखेंगे। एक संख्या जो किसी की डायरेक्ट वर्ग होती है उसी को पूर्ण वर्ग संख्या कहते हैं। जो किसी की वर्ग होती है, जैसे एक एक का वर्ग होता है, चार दो का वर्ग होता है, नौ तीन का वर्ग होता है, सोलह चार का वर्ग होता है, पच्चीस पांच का होता है। उसी श्रृंखला में अगर कोई संख्या किसी की पावर में है, मतलब डायरेक्ट वर्ग में दी गई है, तो वह संख्या एक पूर्ण वर्ग संख्या है। और हमारे इस पूरे इस कंपटीशन के एनवायरमेंट में जो हमको वर्गमूल ज्ञात करने की डिमांड की जाएगी वह कुछ इसी प्रकार की संख्याओं का वर्गमूल ज्ञात करने को करी जाएगी। आपसे वर्गमूल पूछा गया तो जाहिर सी बात है एक किसी पूर्ण वर्ग संख्या का जब वर्गमूल ज्ञात करेंगे तो वही संख्या हमको प्राप्त हो जाएगी, मतलब यह साइकिल आपको मिलेगी। आपसे एक, आपके पास एक संख्या थी, संख्या का आपने वर्ग कर रखा था ऑलरेडी, वो हमारे सिस्टम का पार्ट था, हमको वर्ग करके दिया गया था। मैंने उस संख्या का वर्गमूल ज्ञात किया तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर होगा क्या, ये जो मेरे पास यहाँ पर एक्स स्क्वायर था उसको हम प्रेजेंट कुछ इस प्रकार से करेंगे या इस प्रकार से करेंगे, या तो हम एक्स स्क्वायर की पावर एक बटा दो लगा देंगे, मतलब किसी भी आधार पर, या डायरेक्ट आपसे कहेंगे कि एक्स स्क्वायर का वर्गमूल ज्ञात कीजिए।
मतलब आपसे पूर्ण वर्ग संख्या का वर्गमूल ज्ञात करने को कहा जाएगा। जैसे मान लीजिए हमने एक संख्या लिखा पांच, पांच का किसी ने कहा भैया इसका वर्ग करिए, हमने इसका वर्ग किया तो मिला हमें पच्चीस। अब किसी ने हमसे कहा पच्चीस का वर्गमूल करिए, तो पच्चीस का वर्गमूल करने का मतलब डायरेक्ट अगर ना बोल करके ऐसे लिख दिया तब भी मैं समझूंगा मुझसे कहा जा रहा पच्चीस का वर्गमूल करिए, या मुझसे कह दिया पच्चीस की पावर एक बटा दो है तब भी हमसे कहा जा रहा है कि वर्गमूल करिए। और ऐसी दशा में जैसे ही आप वर्गमूल करेंगे आपको प्राप्त होगा पांच। तो जो कंफ्यूजन का सबसे बड़ा शब्द आया यहाँ पर कि क्या है यह पूर्ण वर्ग संख्या, क्या जब हम प्रश्नों को हल करेंगे तो हम इस बात को डिसाइड कर पाएंगे कि संख्याएं हमारी पूर्ण वर्ग है कि नहीं है। इसलिए क्योंकि हम जब अपने इस टेक्निकल मेथड्स को यहाँ पर आपके साथ शेयर करेंगे तो हम उन्हीं संख्याओं के बारे में आपको बताना पसंद करेंगे और बताएंगे, क्योंकि निन्यानवे पॉइंट नौ नौ परसेंट जो क्वेश्चंस होते हैं जहां पर वर्गमूल की रिक्वायरमेंट होती है वह आपकी परीक्षा में पूर्ण वर्ग प्रश्नों से ही, पूर्ण वर्ग संख्याओं से ही लेकर के बनाए जाते हैं। इसका मतलब हमें यह जानकारी में रखना बड़ा आवश्यक है कि संख्याएं पूर्ण वर्ग हैं कि नहीं है। संख्याएं पूर्ण वर्ग निर्धारित करने के लिए मैं पूर्ण वर्ग की कुछ स्थिति आपको समझाना चाहूंगा। तो मैंने जैसे आपसे बताया कि जो हम टॉपिक पढ़ रहे हैं वर्गमूल, इस वर्गमूल में हम उन्हीं संख्याओं को प्रिफर करेंगे जो संख्याएं परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, मतलब पूर्ण वर्ग संख्या है। एग्जाम्पल के तौर पर एग्जाम्पल के तौर पर जैसे आपने एक लिखा, आपने चार लिखा, आपने नौ लिखा, आपने सोलह लिखा, आपने पच्चीस लिखा, तो यह सभी संख्याएं पूर्ण वर्ग संख्याएं हैं। अब अगर यही संख्याएं तीन डिजिट, चार डिजिट, पांच डिजिट की संख्याएं बन गई तो मेरे लिए इसको चैलेंज है कि यहाँ पर हम डिसाइड कर पाए कि यह संख्या हमारी पूर्ण वर्ग है कि नहीं है। जिसको पहचान करने का सिस्टम एक प्रकार का प्रश्नों को हल करने का माध्यम भी आपको देता है। कभी कभी आंकिक योग्यता में कुछ ऐसे फैक्ट पूछे जाते हैं जो हम आपको अभी तरीके बताएंगे, उन्हीं से डायरेक्ट संबंधित होंगे। डायरेक्ट संबंधित होने के पीछे मैं आपको कुछ कारण बता देता हूं, कारण एक एक करके समझते जाइएगा। हम कुछ फैक्ट आपसे यहाँ पर शेयर करेंगे, हम पूर्ण वर्ग संख्याओं से ही संबंधित बातें आपको यहाँ पर समझाएंगे। वो फैक्ट की शुरुआत में कुछ इस प्रकार से करता हूं। सबसे पहला फैक्ट मैं यहाँ पर लिखता हूं कि अगर कोई संख्या कोई संख्या पूर्ण वर्ग संख्या है, ध्यान दीजिएगा, कोई संख्या अगर पूर्ण वर्ग संख्या है तो उसके अंत में, संख्या के अंत में, चाहता तो मैं इस टॉपिक को यहाँ पर लिख करके आपके लिखा लिखाया आपके सामने एक्सप्लेन कर सकता था, लेकिन वो इतना इफेक्टिव नहीं होगा जितना यहाँ पर मैं लिख करके एक्सप्लेन करके आपको समझाऊंगा। अंत में कभी भी दो, तीन, सात या आठ ना आए। ध्यान दीजिएगा मेरी बातों को, जो जो मैं बातें आपको बताऊंगा वह बातें आप समझते जाइएगा। मैंने कहा यदि किसी संख्या के अंत में दो, तीन, सात या आठ, दो, तीन, सात या आठ ना आए तो उस संख्या के पूर्ण वर्ग होने की संभावना है।
लेकिन यहां पर फिर फैक्ट रखिएगा दिमाग में, इसका मतलब उसने दो तीन सात आठ को पूरी तरह से इग्नोर कर दिया कि अगर हमको पूर्ण वर्ग बनना है तो मेरे अंत में कभी भी दो तीन सात आठ नहीं आना चाहिए। इसका मतलब अंत में आना क्या चाहिए? अंत में जो आना चाहिए वह आपका शून्य आना चाहिए, एक आना चाहिए, चार आना चाहिए, पांच आना चाहिए, छह आना चाहिए और नौ आना चाहिए। भाई कुल डिजिट हमारे पास मैथ्स में दस डिजिट होते हैं। किसी संख्या के अंत में दो तीन सात आठ ना आए तो पूर्ण वर्ग बनने की संभावना है। इसका अर्थ ये हो गया कि किसी संख्या के अंत में अगर अगर शून्य एक चार पांच छह और नौ आएगा तभी वह संख्या पूर्ण वर्ग बनेगी। यह बात दिमाग में रखिएगा, तभी वह संख्या पूर्ण वर्ग बनेगी। इसकी जानकारी मैं अभी थोड़ी देर में आपको और एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन पहले दिमाग में रखते चले जाइएगा। लेकिन इस बात को भी यहां पर रख करके चलिएगा दिमाग में कि जरूरी नहीं कि एक अंत में आ गया तो वह पूर्ण वर्ग हो गई, चार अंत में आ गया तो वह पूर्ण वर्ग, चौदह लिख दिया हम, हमें कहां पूर्ण वर्ग है। अगर जैसे हम यहाँ पर इक्यानवे लिख दिए, हम इकहत्तर लिख दिए तो कहां पूर्ण वर्ग है। अंत में पांच की बात अगर कर दे, पैंतीस लिख दिया तो कहां पूर्ण वर्ग। मैंने कहा आने की संभावना है, ना कि हम पूरी श्योरिटी दे रहे हैं कि वह संख्या हमारी पूर्ण वर्ग हो ही गई। पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन मैं आपको बता रहा हूं, उसको दिमाग में रखिए। यदि किसी संख्या के अंत में अंत में अगर पांच है, अंत में पांच है तो तब दहाई का अंक दहाई का अंक दो दहाई का अंक दो होना अनिवार्य है, दो होना अनिवार्य है। अगर कोई संख्या पूर्ण वर्ग है और उसके अंत में पांच है, उसके अंत में पांच है तो उसका दहाई का अंक दो होना अनिवार्य है। जैसे कल आपको मैंने पिछली क्लास जो हमने लोगों ने करी है, और मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा जो लोग आज नहीं, आज क्लास पहली टाइम कर रहे हैं वो कल की क्लास भी देखें जिसमें हमने वर्ग करने का तरीका आपको बताया था। मेरी बात दिमाग में रखिएगा। मैंने कहा यदि किसी संख्या के अंत में पांच है और वह एक पूर्ण वर्ग संख्या है तो मैं डेड श्योर हूं कि उसके पहले दो होगा। ये श्योर है कि उसके पहले, अगर कभी ऐसी स्थिति आई कि अंत में पांच है उसके पहले दो के अतिरिक्त कोई संख्या है तो कभी भी वह पूर्ण वर्ग नहीं हो सकती। पूर्ण वर्ग होने के लिए उसके दहाई के अंक पर दो का होना अनिवार्य है, फिक्स है। अगर नहीं है तो फिर वह पूर्ण वर्ग होने की किसी भी प्रकार की कोई संभावना नहीं बनती है। इस बात को दो दूसरा नंबर आप लोग दिमाग में रखिएगा। तीसरा पॉइंट हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे और तीसरे पॉइंट की मैं बात आपसे करता हूं, ध्यान दीजिएगा। हम अगर कहेंगे किसी संख्या के अंत में, ध्यान दीजिएगा सब लोग, अंत में यदि छह आए, अंत में यदि छह आए, छह आए तब दहाई का अंक, दहाई का अंक एक विषम संख्या होगी। दहाई का अंक एक हमेशा विषम संख्या होगी। जैसे आप देखते हैं कि सोलह सोलह यहां पर पूर्ण वर्ग संख्या है, सोलह पूर्ण वर्ग संख्या है, देख रहे हैं आप लोग। छत्तीस पूर्ण वर्ग संख्या है, देख रहे हैं आप लोग। इसी प्रकार से बहुत सारी संख्याएं बनेगी जो पूर्ण वर्ग बनेगी, जैसे दो सौ छप्पन पूर्ण वर्ग संख्या है, आप सब जानते हैं। लेकिन दहाई का अंक हमेशा देखेंगे तो एक विषम ही संख्या होगी। कभी भी किसी संख्या के अंत में अगर छह आएगा और वह एक पूर्ण वर्ग संख्या है तो डेड श्योर है कि उसके दहाई के अंक में होने वाली जो संख्या होगी वह एक विषम संख्या होगी, कभी भी वह एक सम संख्या नहीं हो सकती। कभी भी अंत में अगर छह आ रहा है और दहाई का अंक दो हो जाए, चार हो जाए और छह हो जाए, आठ हो जाए, तो वह संख्या कभी भी पूर्ण वर्ग नहीं हो सकती। पूर्ण वर्ग होने के लिए उसके अंत में अगर छह है तो उसके दहाई के अंक पर दो होना, सॉरी अंक पर एक विषम संख्या होना अनिवार्य है। चौथी बात मैं करूंगा चौथी बात मैं करूंगा यदि संख्या सम है, यदि संख्या सम संख्या है, यदि संख्या सम संख्या है, दिमाग में रखिएगा इस बात को, सम संख्या होने के लिए अंत में या तो शून्य रहे, या तो चार रहे, या तो छह रहे। बाकी दो का काम खत्म ही था, आठ का काम खत्म था। भाई दो आएगा अंत में तो पूर्ण वर्ग होगा नहीं, आठ आएगा तो पूर्ण वर्ग होगा नहीं। इसका मतलब अंत में केवल शून्य आने पर सम आप सोच सकते हैं, चार आने पर सम सोच सकते हैं, छह आने पर सम सोच सकते हैं। यदि संख्या सम है तब संख्या तब संख्या चार से चार से अवश्य विभाजित होगी, चार से अवश्य विभाजित होगी। आप चाहे जिस संख्या को ले लीजिए, अगर वह संख्या पूर्ण वर्ग है, अगर वह संख्या पूर्ण वर्ग है और वह एक सम संख्या है, सम संख्या का मतलब अंत में शून्य है, चार है या छह है, तो हंड्रेड परसेंट वह जो संख्या बनेगी वह चार से अवश्य विभाजित बनेगी। चार से विभाजित करने के लिए आपको ध्यान देना होता है, जैसे मान लीजिए दो सौ छप्पन था, अंत में देखिए छह है, इसका मतलब यह एक सम संख्या है। अब आप अंतिम के दो अंकों को अगर चार से डिवाइड करिए, चार से डिवाइड करने के लिए आपको पूरी संख्या को चार से डिवाइड नहीं करना होता है, केवल अंतिम के दो अंकों को चार से डिवाइड करना पड़ता है। अंतिम के दो अंकों को आप चार से डिवाइड करिए, देखिए चार से पूर्णतः कट जा रहा है। एक सौ चौवालीस एक पूर्ण वर्ग संख्या और यह एक सम संख्या है क्योंकि अंत में चार है। अब आप इन दोनों को चार से डिवाइड करके देख लीजिए, चार से पूर्णतः कट रहा है, इसका मतलब यह संख्या भी चार से पूर्णतः कटेगी। कहने करते हुआ कि अगर कोई संख्या पूर्ण वर्ग संख्या होने के साथ साथ एक सम संख्या है तो वह संख्या चार से अवश्य विभाजित होगी। चार से विभाजित होने के लिए विभाज्यता में यह नियम बताया जाता है कि अंतिम के दो अंक अगर चार से कट रहे हैं तो पूरी संख्या भी चार से कट जाती है। फैक्ट आपको तीन चार अभी हमने बताए, और फैक्ट मैं इसी में आगे कंटिन्यू कर रहा हूं, उसको भी दिमाग में रखिए आप सब लोग। इसी में जैसे अगला पांचवा फैक्ट मैं आप लोगों से शेयर करूंगा, यदि संख्या के अंत में शून्य आए, अंत में यदि शून्य आए, अंत में यदि शून्य आए और वह संख्या एक पूर्ण वर्ग संख्या है, तो शून्यों की जो संख्या होगी, शून्यों की संख्या सदैव सम होगी, शून्यों की संख्या सदैव सम होगी। मेरी बात को आप लोग दिमाग में रखिएगा। कैसे? जैसे कि अंत में अगर शून्य है तो संख्या सौ हो सकती है तो पूर्ण वर्ग बन जाएगी। जरूरी नहीं कि सौ है तो पूर्ण वर्ग ही, मतलब अंत में सम सम बार शून्य है तो मतलब पूर्ण वर्ग ही बनेगी। लेकिन ऐसे समझने की कोशिश करिएगा, जैसे मैंने कहा सौ है तो सौ में देखिए दो शून्य है, चार सौ है देखिए दो शून्य है तो पूर्ण वर्ग संख्या है। एक हजार कभी भी पूर्ण वर्ग नहीं हो सकती क्योंकि अंतिम में तीन शून्य। दस हजार पूर्ण वर्ग हो सकता है, है क्योंकि अंतिम में चार शून्य है। ठीक है, इसी तरह से नौ सौ देखिए आपका पूर्ण वर्ग है क्योंकि अंतिम में दो शून्य है। सोलह सौ पूर्ण वर्ग है क्योंकि अंतिम में दो शून्य है। लेकिन यही एक सौ साठ होता तो नहीं होता, यही सोलह हजार होता तो नहीं होता। यह बात आपको दिमाग में रखना है, अगर संख्या पूर्ण वर्ग है और उसके अंत में शून्य आ रहा है तो शून्यों की संख्या सदैव एक सम संख्या होगी, मतलब उनकी काउंटिंग दो होगी, चार होगी, छह होगी, आठ होगी, इस प्रकार से होगी, एक तीन पांच सात नौ नहीं हो सकती है। इसको दिमाग में रखिएगा। तो मैंने चार पांच बातें बताई, पांच बातों के साथ एक बात और मैं यहां पर आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूं, उसको भी दिमाग में रखिएगा। यदि संख्या एक दशमलव संख्या है, संख्या एक दशमलव संख्या है, दशमलव संख्या है, तब दशमलव के अंक, दशमलव के अंक, दशमलव के अंक सदैव सम स्थान पर, सम स्थान पर होने अनिवार्य हैं, होने अनिवार्य हैं। अगर मान लीजिए कोई एक आपको दशमलव संख्या दे दी गई, दशमलव संख्या दे दी गई, जैसे कि आपको कहा जाए कि मान लीजिए सोलह था, सोलह को तो वर्गमूल हम ज्ञात कर सकते थे क्योंकि इसका वर्गमूल देखिए क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। लेकिन अगर आपको वन पॉइंट सिक्स दे दिया जाए तो वर्गमूल नहीं ज्ञात कर सकते। हाँ, अगर यही पॉइंट वन सिक्स दे दिया जाए तो आप वर्गमूल ज्ञात कर देंगे, और जैसे इसका चार आया था इसका भी चार ही आएगा, बट दशमलव यहाँ पर दो स्थानों पे लिखा था तो एक स्थान पर लिखा जाएगा। कहने का अर्थ हुआ कि अगर संख्या एक दशमलव की संख्या है तो दशमलव का जो स्थान होना चाहिए वह सदैव सम स्थान पर होना चाहिए, मतलब दो अंकों पर दशमलव होना चाहिए, चार अंकों पर दशमलव होना चाहिए, छह अंकों पर दशमलव होना चाहिए, इस प्रकार से होना चाहिए, ना कि जो है दशमलव का स्थान आपका एक अंक पर हो, तीन अंक पर हो। इस प्रकार से करेंगे तो वह संख्या कभी भी पूर्ण वर्ग संख्या नहीं हो सकती। तो मैंने जो आज आपको पढ़ना था उसका फाउंडेशन आपको बताया कि आप किस प्रकार की संख्याओं के वर्गमूल को ज्ञात करने जा रहे हैं। आप पूर्णवर्ग प्रकार की संख्याओं के वर्गमूल को ज्ञात करने जा रहे हैं। पूर्णवर्ग होने की कुछ कंडीशंस मैंने आपको बताई। कंडीशंस मैं एक हल्का रिवीजन आपके साथ करूंगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा।
अंत में दो तीन सात आठ ना आए, मतलब शून्य एक चार पांच छह नौ आ सकता है। अंत में पांच है तो दहाई का अंक दो होना अनिवार्य है, फिक्स हो गया। अंत में छह आएगा तो दहाई का अंक एक विषम संख्या होगी या फिक्स हो गया। अगर संख्या सम है तो अगर संख्या सम है तो वह चार से सदैव कटेगी, चार से पूर्णतः कटेगी, यह भी फिक्स हो गया। अंत में यदि शून्य है तो शून्यों की संख्या सदैव सम होनी चाहिए। अगर वह संख्या एक दशमलव संख्या है तो दशमलव के अंक जो होंगे वह सम स्थानों पर होने अनिवार्य हैं। इस प्रकार से हम पूर्ण वर्ग होने की कंडीशन का जायजा ले सकते हैं, अनुमान लगा सकते हैं। पूरी तरह से श्योरिटी तो कभी पूर्ण वर्ग की कोई बता ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकती है, लेकिन एक अपनी इंटरेक्शन, अपनी फीलिंग आप लोग दे सकते हैं नंबर को देख करके कि वह दी गई संख्या एक पूर्ण वर्ग संख्या है कि नहीं है। मेरी बात आप लोग समझ रहे होंगे। अब यही सारी चीजें मैं आपको धीरे धीरे करके समझाने जा रहा हूं, उसको आप लोग गौर करते जाइएगा। पूर्ण वर्ग होने की जो परिस्थिति आपने पढ़ी, अब उसी चीज को हम वर्गमूल ज्ञात करने में अप्लाई करने जा रहे हैं। आप लोग थोड़ा सा एक एक करके बातों को समझिएगा। जैसे मान लीजिए आपने, मैं यहाँ पर कुछ चीजें मेंशन किया हूं, उसको भी आप लोग देखते जाइएगा। जैसे जब आप कभी भी पूर्ण वर्ग ज्ञात कर मतलब वर्गमूल ज्ञात करने जाएं, तो जिसका वर्गमूल अगर हम लोग ज्ञात कर रहे हैं उसके बारे में जानकारी तो रखें कि उस संख्या के अंत में क्या आने की स्थिति होगी। आप अगर मान लीजिए किसी भी संख्या को जिसका वर्गमूल ज्ञात करेंगे उसके अंत पे क्या हो सकता है, शून्य एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, कुछ भी हो सकता है ना। इसका मतलब जब वह संख्या वर्ग होगी तो क्या जनरेट करेगी अंतिम में, आप सबने अभी देखा भी है भाई। शून्य का वर्ग करिए, देखिए शून्य आएगा, एक का वर्ग करिए एक आएगा, दो का वर्ग करने पर चार आएगा, तीन का करने पर नौ आएगा, चार का करने पर छह आएगा, पांच का करने पर पांच आएगा, छह का करने पर छह आएगा, सात का करने पर नौ आएगा, आठ का करने पर चार आएगा, नौ का करने पर एक आएगा। यह अगर दस डिजिट हम देख लिए और समझ लिए, हमारा काम आसान हो गया। अब मेरी बात को आप दिमाग में रखिए, समझने की कोशिश करिए कि अगर हमको ये पता है कि अंत में शून्य एक चार पांच छह नौ ही आता है, शून्य एक चार पांच छह नौ ही आता है, दो तीन सात आठ नहीं आता है, ऐसी दशा में हम यह तो डिसाइड करें अगर अंत में शून्य एक चार पांच छह नौ आता है तो वह किसके लिए बनकर आता है, शून्य किसके लिए बनकर आता है, एक किसके लिए बनकर आता है, पांच किसके लिए बनकर आता है। इस बात को देखिए हम यहाँ पर एक कॉलम बनाए, इसको दिमाग में रखिए। जो संख्या आपको दी गई जिसका आपको करना है वर्गमूल, उसके अंत में अगर शून्य होगा, उसके अंत में अगर शून्य होगा तो उसके वर्गमूल के अंत में भी शून्य ही होगा, यह पक्का है। अगर उसके अंत में एक होगा तो उसके वर्गमूल के अंत में या तो एक होगा या तो नौ होगा। आप कहोगे ऐसा क्यों? क्योंकि आपको पता है एक का वर्ग एक होता है, नौ का वर्ग इक्यासी, मतलब अंत में एक होता है। अगर दी गई संख्या के अंत में चार होगा तो जिस संख्या का वर्गमूल आप ज्ञात किए हैं, जिस संख्या का आप वर्ग किए हैं, उसकी इकाई का अंक क्या होगा बताइए? दो होगा या तो आठ होगा।
ठीक है, वह उसकी इकाई का अंक, वर्ग की इकाई का अंक। ध्यान दीजिएगा, वर्ग की इकाई का मतलब संख्या की, आप लिख सकते हैं यहाँ पर संख्या की इकाई का अंक। यहाँ पर आप लिख सकते हैं जिस संख्या का वर्गमूल आप ज्ञात कर रहे हैं उस संख्या की इकाई का अंक, संख्या की इकाई का अंक। मैंने कहा अगर जो संख्या मतलब कौन सी संख्या, जिस संख्या का आप वर्ग कर रहे हैं, हम लिख देते हैं यहाँ पर वर्ग की गई, वर्ग की गई संख्या के इकाई का अंक। ध्यान दीजिएगा, मैंने कहा अंत में अगर शून्य है तो उस संख्या के, जिस संख्या का वर्ग किया गया उसकी इकाई में भी शून्य रहेगा। अगर जो हमको संख्या वर्गमूल ज्ञात करना है उसके अंत में एक है तो जो दी गई संख्या हमारे पास होगी उसके अंत में या तो एक होगा या तो नौ, क्योंकि एक का वर्ग भी एक देता है, नौ का वर्ग इक्यासी मतलब एक देता है। अगर हमारी संख्या के अंत में चार आ रहा है हंड्रेड परसेंट हमको पता है कि उसके अंत में या तो दो होगा या तो आठ होगा। अगर पांच आ रहा है तो हंड्रेड परसेंट उसके अंत में पांच होगा। अगर छह आ रहा है तो उसके अंत में या तो चार होगा या तो छह होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि चार का वर्ग सोलह, छह का वर्ग छत्तीस, तो अंत में छह आएगा। अगर नौ आ रहा है संख्या के अंत में तो जो आपको दी गई संख्या थी उसके अंत में आप देखिए या तो तीन का वर्ग नौ होता है या तो सात का वर्ग नौ होता है। तो चीजें थोड़ा सा पेयर पर बन रही हैं। शून्य के लिए और पांच के लिए तो कोई समस्या नहीं, कोई कंफ्यूजन की बात नहीं। बाकी के लिए हमारे पास दो दो ऑप्शंस अवेलेबल रहेंगे, उन दोनों ऑप्शन से हम डिसाइड करेंगे कि संख्या का वर्गमूल क्या होगा। ठीक है, अभी धीरे धीरे बातें आपको स्पष्ट होती जाएंगी, एक एक एग्जाम्पल हम लेकर के चीजों को प्लान करते हैं। मान लीजिए मुझे तेईस सौ चार दिया गया एक संख्या है और इस संख्या का मुझसे कहा गया कि वर्गमूल ज्ञात कीजिए। हम लोग इसका वर्गमूल दो प्रकार से किया करते थे, या तो भाग विधि से या तो गुणनखंड विधि से, आपको याद होगा। गुणनखंड में आप सबको अच्छी तरह से पता था कि इसका दो तीन जीरो चार का हम गुणनखंड करते थे, मतलब जैसे जब तक दो से कटे तब तक दो से काटे, ये देखिए <clears throat> फिर दो से काटा दो पंचे दस होता था, दो सते चौदह, दो छंग बारह होता था, फिर दो से काटिए दो दूना चार होता है, दो अट्ठे सोलह, दो अट्ठे सोलह हुआ, फिर दो से काटा एक सौ चौवालीस हुआ, फिर दो से काटा बहत्तर हुआ, फिर दो से काटा छत्तीस हुआ, इसी प्रकार से दो से काटा अठारह हुआ, दो से काटा नौ हुआ, फिर आप देख रहे हैं तीन से काटा तीन बार, फिर तीन से काटा तीन। तो हम लोग पेयर बनाते थे, दो का एक पेयर, दो का एक पेयर, दो का एक पेयर, दो का एक पेयर, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन, तो दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह तिया अड़तालीस, कितना बनकर आया बताए अड़तालीस, उत्तर अड़तालीस आया, जो कि एक बहुत छोटी संख्या है लेकिन करना प्रक्रिया बड़ा टफ है। मतलब आप इसी चीज को जब बड़ी और संख्याओं के लिए फेस करेंगे तो और ज्यादा डिफिकल्टी आपके सामने आएगी। मैं चाहता हूं इस किसी भी प्रकार के ऐसे मेथड को आप इग्नोर करिए और अब मैं जो आपको मेथड बताने जा रहा हूं उस प्रकार के मेथड को फॉलो करिए और इसका सही सही उत्तर इस प्रकार से हमारे सामने प्रैक्टिस करके आप कंप्लीट करें। जब भी आपको जो संख्या दी गई है, मेरी बात को दिमाग में अब रखिए, जैसे आपको दिया है तेईस तो चार, करना हमको वर्गमूल है। ऐसी दशा में आप इन दी गई संख्याओं के अंत से दो डिजिट ले लीजिए, अंत के दो डिजिट लेकर बाकी छोड़ दीजिए। अब आप बताइए आपके पास क्या बचा है, पहले तेईस बचा है। तेईस के लिए एक संख्या सोचिए जिसका वर्ग तेईस हो जाए या तेईस से कम रह जाए। अब आप सोचिए तेईस हो जाए या तेईस से कम रह जाए, तो मुझे पता चार का वर्ग होता है सोलह और पांच का वर्ग होता है पच्चीस, तो हम लिखेंगे यहाँ पर चार, हम लिखेंगे चार। मान लीजिए आपने चार का चुनाव किया, चार का चुनाव किया। एक ओरल डिस्कशन आपको अपने दिमाग में और करना है, क्योंकि आप देख रहे एंड में यहां पर है चार, चार के लिए दो ऑप्शन बताया गया था, या तो दो होता है या तो आठ होता है, या तो दो होता है या आठ होता है। तो मेरा कंफ्यूजन या तो बयालीस को लेकर बन रहा था या तो अड़तालीस, तो मेरे उत्तर यही दोनों हो पाते हैं, या तो बयालीस होता है या तो अड़तालीस होता है। इसको हम कैसे श्योर कर पाए कि हमारा उत्तर बयालीस होगा कि अड़तालीस होगा। हालांकि इससे पहले हम कर चुके हैं और मुझे पता है कि अड़तालीस होगा, लेकिन अभी तो हम श्योर नहीं थे ना, अगर हमें फर्स्ट टाइम इसको फेस करना होता तो। ऐसी दशा में जिस संख्या का आप करते हैं चुनाव, उसका वर्ग अपने ओरल दिमाग में सोचिए, क्योंकि पहले वर्ग किया था तभी आपने चार यहां पर सेट किया था, पांच का वर्ग किया था, चार का वर्ग किया था, सोलह आया था, तभी आपने सोचा था। जो वर्ग है अगर उसमें हम उसी संख्या को जोड़ दें, मतलब x अगर हमने संख्या सोचा उसी संख्या में उसको जोड़ दें, जोड़ने से मैंने देखा मेरा आया बीस। जिस संख्या के लिए आपने प्लान किया है, जिस संख्या के लिए आपने प्लान किया है, अगर उस संख्या से आप होते हो कम, अगर उस संख्या से आप होते हो कम, मतलब अगर आप होते हैं लेस देन एन, तो अगर कम होने की दशा में आपको बड़ी संख्या लेना पड़ेगा, बड़ी संख्या लेना पड़ेगा। अगर देखिए ध्यान से, मेरे पास बीस तेईस से कम है, इसका मतलब मुझे अड़तालीस का चुनाव करना पड़ेगा। बीस तेईस से कम है जिसका मतलब मुझे अड़तालीस का चुनाव करना पड़ेगा। अगर बीस तेईस से ज्यादा, मतलब यह जो वर्ग करने पर जोड़ने पर मान हमारा अगर x से ज्यादा होता, मतलब इस n से ज्यादा होता, तो उस दशा में हम छोटी संख्या का चुनाव करते। अब मेरी बात को दिमाग में और रखिए, जो मैं यहाँ पर नियम आपको लिख रहा हूं। मैंने कहा जो संख्या का चुनाव करते हैं उसको हमने कहा x, अगर उसी x के वर्ग में x को जोड़ा और मैंने अपनी दी गई संख्या n से इसकी तुलना किया और मान मेरा छोटा आ रहा तो हम बड़ी संख्या लेंगे। अगर यही x square plus x greater than n होता तो आप छोटी संख्या का चुनाव करते। भाई सीधी सी बात है कि जो दो पेयर में संख्याएं रहेंगी, एक छोटी रहेगी एक बड़ी रहेगी। अगर जैसे मैंने यहां पर इसको करके अप्लाई किया, पता चला कि एक्स स्क्वायर मतलब चार का वर्ग सोलह में चार जोड़ेंगे तो बीस, और बीस है तेईस से छोटा, तो मतलब बड़ी संख्या आपको सपोर्ट करेगी, आपका उत्तर अड़तालीस सही माना जाएगा। इन केस यह मान आपका तेईस से बड़ा आता तो आप वहां पर दो का प्रयोग करते और दो उस समय लेकर के सही उत्तर बनाया जाता है। इसलिए मैंने इस बात को लिख दिया है, आप लोग इसको अपनी कॉपी में लिख भी सकते हैं। जिस संख्या का चुनाव करिए उसका वर्ग तो पहले से प्लान किया, उसमें उसी संख्या को जोड़ेंगे और अपनी दी गई संख्या से उसकी तुलना करेंगे। मान अगर छोटा होगा तो बड़ा, बड़ा होगा तो छोटी संख्या का चुनाव करेंगे। एक दो एग्जाम्पल करेंगे, सब स्पष्ट होता भी चला जाएगा। देखिए मेरे सामने है इकतीस सौ छत्तीस, करना इसका भी मुझे वर्गमूल है। जैसे ही हम इस इकतीस सौ छत्तीस को लेंगे, और आप सब लोग भी अब कमेंट बॉक्स में आ गए आ गए हैं तो आप सब लोग यहाँ पर रिस्पॉन्स करते जाइए कि इसका उत्तर क्या होगा। मैंने इकतीस के लिए संख्या प्लान करी, आपको सोचिए इकतीस के लिए आप पांच का चुनाव करेंगे, बिल्कुल करेंगे, क्योंकि पांच का वर्ग होता है पच्चीस, छह का वर्ग होता है छत्तीस। अब यहां पर जब आपके पास छत्तीस है तो ऑप्शन दो हो गए, या तो चार या तो छह या तो चार। भाई तो उत्तर हमारा या तो चौवन होगा या तो छप्पन होगा, दोनों में कोई भी हो सकता है। मैंने पांच का वर्ग किया था पच्चीस में पांच जोड़ा था हुआ तीस था, तीस मेरा इकतीस से छोटा था, इसका मतलब बड़ी संख्या का चुनाव करेंगे, सही उत्तर आपका छप्पन हो जाएगा। सही उत्तर आपका क्या होगा, छप्पन होगा। आप ध्यान देते जाइएगा, जब भी इस प्रकार की स्थिति आएगी अब धीरे धीरे आप जैसे जैसे इसको हैबिट में लाएंगे, यह इतनी आसान प्रैक्टिस हो जाएगी आपके लिए कि आप क्षण भर में उत्तर दे सकते हैं, चाहे जितना बड़ा नंबर रहे। आप जैसे जैसे करते जाएंगे उतने ही हैबिचुअल होते चले जाएंगे। अगला डिजिट देखिए आपके सामने होगा, आप जल्दी से अब इन तरह के प्रश्नों का उत्तर कर सकते हैं यह सामने से। मैंने फिर वही सेम अप्लाई किया, मुझे पता है कि नौ का वर्ग होता है इक्यासी, दस का वर्ग होता है सौ, तो नौ स्पष्ट है कि नौ ही आएगा। और नौ का वर्ग, अच्छा यहां पर मुझे पता है कि या तो दो होगा या तो आठ होगा, मुझे अब सेलेक्ट करना है। नौ का वर्ग इक्यासी में अगर मैं नौ जोड़ूंगा तो तब भी छियानवे से बहुत छोटा रहेगा, छोटा है तो बड़ी संख्या, मतलब अट्ठानवे इस प्रश्न का सही उत्तर, अट्ठानवे इस प्रश्न का सही उत्तर। आप सब मेरी बातों को अब स्पष्ट कर पा रहे होंगे, मुझे इस बात की पूरी श्योरिटी है। अट्ठानवे इस प्रश्न का सही उत्तर है और यह आप नोट करिए, अप्लाई करिए। अगले प्रश्न पर आइए। देखिए जैसे अगला प्रश्न भी मेरे सामने है, मैं थोड़ा सा जल्दी भले चल रहा हूं, लेकिन यही जैसे मेरी जो एटीट्यूड रहेगी, हैबिट रहेगी, वही आपके अंदर इस प्रकार की संख्याओं को अपने जेहन में लाने की और जल्दी से जल्दी करने की एक क्षमता आपको प्रोवाइड करेगी। भले ही मैंने इसको जल्दी से किया, लेकिन मैं आपसे उम्मीद करूंगा आप मेरे से जल्दी से करिए, तब जाकर के कहीं यह प्रयास सार्थक हो पाए। अब इस प्रश्न का उत्तर अब तक आ जाने चाहिए आपके कमेंट बॉक्स में, जो लोग आप देख पा रहे हैं। मुझे मुझे लग रहा है कि इस संख्या के लिए हम ग्यारह का चुनाव करें, क्योंकि ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस होता है और एक सौ उनतीस आपको दिया गया है, तो बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस होता है, तो बारह का चुनाव नहीं किया जाएगा। कल भी जब मैंने पढ़ाया तो हमने कहा वर्ग जितना अधिक अधिक तक याद होगा आपको, तैयार होगा, उतना ही बेहतर आप रिस्पॉन्स कर पाएंगे आंकिक क्षमता में, न्यूमेरिकल एबिलिटी में। वर्ग बहुत महत्वपूर्ण भाग है, इसलिए वर्ग की भूमिका देखिए कितनी ज्यादा है। छियानवे है, छियानवे के लिए आपको पता है या तो चार या तो छह। सोचिए एक सौ इक्कीस में अगर ग्यारह जोड़ देंगे तो इससे बहुत बड़ा हो जाएगा, एक सौ उनतीस ही तो है, एक सौ इक्कीस में ग्यारह जोड़ दिया तो आपका बड़ा हो गया कि नहीं, एक सौ बत्तीस हो गया। ऐसी दशा में अगर बड़ा हो रहा है तो आप छोटी संख्या का चुनाव करिए, मतलब एक सौ चौदह इस प्रश्न का उत्तर आएगा, एक सौ चौदह इस प्रश्न का उत्तर आएगा। आपने देखा था ग्यारह का वर्ग प्लस ग्यारह जब मैंने किया तो यह ग्रेटर देन एक सौ उनतीस आया, इसका मतलब छोटी संख्या का चुनाव करना पड़ेगा। छोटी संख्या मैंने लिया तो एक सौ चौदह लेना पड़ेगा, एक सौ छह को हटा देना पड़ेगा। चलिए एक और डिजिट हम लोग लेते हैं यहाँ पर, जैसे अट्ठानवे जीरो एक है, मैंने इसके लिए भी सोचा, आप सब लोग प्लीज कमेंट बॉक्स में आए हैं तो जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए। अट्ठानवे, मुझे पता है इसके लिए भी नौ है, और यहां पर अगर एक है तो आपको स्पष्ट है कि या तो एक होगा या तो नौ होगा। जो मैंने बनाया था स्टार्टिंग में उन्हीं का यूज करना हमको। उत्तर में दो ही पेयर को लेकर कंफ्यूजन आती है। अंत में अगर पच्चीस है तो कोई समस्या की बात नहीं। अगर यहीं पे जैसे देखिए एक प्रश्न होता है छह सौ पच्चीस, छह सौ पच्चीस के लिए कितने आसान सिस्टम है। अंत में पच्चीस है तो यहाँ पांच लिखिए, छह के पहले क्या होता है जिसका वर्ग किया जाता है, आपको पता है दो का वर्ग चार होता है, तीन का वर्ग नौ होता है, तो दो लिख दीजिए, उत्तर हो गया पच्चीस, इसका प्रश्न का उत्तर हो गया। पांच के लिए बहुत आसान है, शून्य के लिए बहुत आसान है, लेकिन बाकियों के लिए थोड़ा सा यहाँ पर पेयर की समस्या हमारे सामने बनती, जैसे यहाँ पर बन रही। नौ का वर्ग इक्यासी, इक्यासी में हम जोड़ेंगे नौ तो आएगा नब्बे। आपको पता है कि यहाँ पर नब्बे अभी भी बहुत छोटा है अट्ठानवे से, तो जाहिर सी बात है अगर बहुत छोटा है तो हम बड़ी संख्या का प्रयोग करेंगे और अपना काम आसान करेंगे, अपने उत्तर को सेट करेंगे। निन्यानवे इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा और आप सब लोग इस बात को पूरी तरह से एक्सेप्ट कर रहे होंगे। मुझे पूरी उम्मीद है इस तरह के प्रश्नों को करने के दौरान समस्या ना आए, यही हमारा उद्देश्य है। देखिए फिर से अगला प्रश्न आपके सामने, आप देखिए इसके बारे में बताएं मुझे क्या कर सकते हैं, बताइए। तिरालीस, तिरालीस के लिए आप सबको अच्छे से पता है, तिरालीस के लिए आप छह गुणे छह छत्तीस करेंगे, सात सत्ते उनचास हो जाता है, तो छह लिखना यहाँ पर सेट है। बट अभी कंफ्यूजन यहाँ इस छह को लेकर के यहाँ पर या तो चार आएगा या तो छह आएगा। अब उस कंफ्यूजन को भी मैं दूर कर दे रहा हूं। छत्तीस में अगर मैं छह जोड़ूंगा तो आएगा बयालीस, मतलब है छोटा तिरालीस से। अगर छोटा है तो बड़ी संख्या का चुनाव करेंगे और उत्तर हो जाएगा छाछठ। छोटा है तो बड़ी संख्या का चुनाव करेंगे और उत्तर हो गया छाछठ। इस प्रश्न का आंसर हमारे सामने कितना हो गया, छाछठ। छाछठ, sixty six is right answer. आप इस प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं, बता सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, एक और लिया हमने यहाँ पर। अब धीरे धीरे जैसे इस तरह की बातें आपको अब स्पष्ट एकदम से हो गई होंगी। इसको देखिए, आपको कुछ डिजिट थोड़ा सा अपने अंदर इंप्रूवमेंट और लानी होगी। जैसे हमको पता है कि एक सौ उन्यासी है, कुछ लोग कंफ्यूज सर एक सौ उन्यासी का वर्ग कैसे हम डिसाइड करें, भाई बारह का एक सौ चौवालीस होता है, तेरह का एक सौ उनहत्तर होता है, चौदह का एक सौ छियानवे, इतना तो हमको पता ही है ना, चौदह का एक सौ छियानवे होता है, तो तेरह सेट है यहाँ पर, तेरह लिखिए, तेरह का एक सौ उनहत्तर वर्ग होता है, तेरह जोड़ दीजिए तो बड़ा छोटा भी डिसाइड हो गया, बड़ा छोटा भी डिसाइड हो गया आराम से, छह एक सात एक सौ बयासी हो गया, जो कि बड़ा है एक सौ उन्यासी से बड़ा है, और छह के लिए आपको पता है या तो चार होगा या तो छह होगा। तो अब जब यह हमारे पास मान बड़ा है तो हम छोटी संख्या का चुनाव करेंगे। एक सौ चौंतीस इस प्रश्न का सही उत्तर होगा, एक सौ चौंतीस इस प्रश्न का सही उत्तर। यहां तक जो बातें हमने करी, इन बातों को देख करके अभी हमारे दिमाग में कंफ्यूजन और भी होगा कि क्या हम वर्ग ऐसी संख्याओं का भी करें जो कि दशमलव में है, वर्गमूल भी ऐसी संख्याओं का करें जो कि दशमलव में है, क्या यह सिस्टम भी पास हो सकता है या सिस्टम भी चल सकता है। इस कड़ी में मैंने लिखा कि अगर हमें दशमलव संख्याओं का वर्ग तथा वर्गमूल ज्ञात करना हो तो हम कैसे कर पाएंगे। आसान प्रक्रिया है। जैसे हम एक सिंपल संख्या आठ ले रहे हैं, मेरी बात सुनिएगा सब लोग, आठ का अगर मैं वर्ग करूं, देखिए यहां पे मैंने लिखा संख्या और यहां पर मैं लिख रहा हूं वर्ग। आठ का मैंने वर्ग किया, बात को खूब अच्छे से गौर करिएगा तो सब स्पष्ट हो जाएगा। तो आपको पता है चौसठ आएगा।
अगर मुझे किसी ने कहा होता कि भैया पॉइंट एट है, पॉइंट एट का वर्ग करना, तब भी मैं कहूंगा यार चौसठ ही आएगा, बट अगर दशमलव एक अंकों पर है तो यहाँ पर दशमलव दो अंकों पर सॉरी दशमलव दो अंकों पर लगाया जाएगा। अगर दशमलव एक अंक पर है तो दशमलव दो अंकों पर लगाया जाएगा। किसी ने हमको कह दिया होता जीरो पॉइंट आपका एट है, जीरो पॉइंट जीरो एट है, मैंने कहा यार आठ है ना तो चौसठ तो आएगा, बट जब दशमलव यहाँ दो अंकों पर लगा है तो यहाँ पर चार अंकों पर दशमलव लगाया जाएगा। यहाँ पर किसी ने हमको कहा होता zero point zero zero eight है, तब भी मैं देख रहा हूं आठ ही है तो चौसठ तो आएगा, बट कंफ्यूजन यह है कि यहाँ पर तीन अंकों पर दशमलव लगा है तो आपको छह अंकों पर दशमलव लगाना पड़ेगा, छह अंकों पर दशमलव लगाना पड़ेगा। जीरो पॉइंट अगर मेरे पास यह जीरो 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 तीन बार जीरो करके आठ होता तब भी चौसठ आता, बट जब यहां पर चार अंकों पर लगा है तो यहां पर आठ अंकों पर दशमलव आपको लगाना पड़ेगा, आठ अंकों पर दशमलव लगाना पड़ेगा। अब आप कुछ बातें समझ पा रहे हो, क्या कर रहे होंगे समझ बताइए। समझ ये पा रहे होंगे कि अगर दशमलव का एक अंक यहां पर डबल का इंप्रूवमेंट करता है, अगर एक अंक पर लगा है तो दो अंक लगेगा, दो पे लगा है तो चार, चार पे लगा है तो आठ, तीन पे लगा है तो छह, मतलब जितने अंक पर संख्या में वर्ग दशमलव का स्थान होता है उसके डबल स्थान पर वर्ग में रखा जाता है। अब यही वर्ग का अगर हम वर्गमूल ज्ञात करने की कोशिश करें, ध्यान दीजिएगा, यही वर्ग का वर्गमूल अगर ज्ञात करने की कोशिश करें तो जैसे सामान्य सिस्टम होता है उसी प्रकार से हम वर्गमूल इसका ज्ञात करेंगे। अगर हमें चौसठ का वर्गमूल ज्ञात करना है तो स्पष्ट है कि आठ होगा, आठ होगा। इस चौसठ का करें, बट यहां पर हम देख रहे हैं दशमलव दो अंकों पर रखा गया है, दो स्थानों पर रखा गया है, तो आप बस इतना श्योर करिए कि स्थान दो है, चार है, छह है, आठ है, तब हम कर सकते हैं। अगर स्थान एक होता, तीन होता, पांच होता तो हम नहीं कर पाते, नहीं हो पाता। चौसठ है, दो अंकों पर दशमलव रखा है, दशमलव अभी भूल जाइए, बस इतना श्योर रखे रहिए कि दशमलव दो स्थानों पर है, मतलब सम स्थानों पर है। चौसठ का आठ होता है ना, दो स्थान पर रखा है तो यहाँ पर एक अंक स्थान पर दशमलव लगा दीजिए। अगर हमसे कोई यहाँ पर कह देता सर छह दशमलव चार का कर दीजिए आप वर्गमूल, तो मैं कहता भैया ये सामान्य रूप से पॉसिबल नहीं है, क्योंकि यह पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। पॉइंट सिक्स फोर था तो पॉसिबल है। क्यों पॉइंट सिक्स फोर पॉसिबल है? क्योंकि वहां पर दो अंकों पर दशमलव रखा गया है। अभी हमको point zero zero six four का कोई दे दे तो हम कहेंगे point zero zero six four का देखिए क्या होगा, चौसठ का आठ ही होता है, यहाँ पर चार अंकों पर लगाए तो हम दो अंकों पर दशमलव लगाएंगे। अभी इसका हमें कोई दे दे तब भी कहेंगे भैया आठ ही होगा, यहाँ पर देखिए छह अंकों पर लगाए तो हम दशमलव तीन अंकों पर लगाएंगे। यहां पर हमको दे दिया तब भी हम कहेंगे आठ ही होगा, दशमलव अगर आठ अंकों पर लगाए तो हम चार अंकों पर लगाएंगे। इस प्रकार से मैंने कहा कि जब संख्या से वर्ग करते हैं, संख्या से वर्ग करते हैं तो दशमलव के अंक निर्धारण के लिए दो से गुणा करते हैं, दो से गुणा करते हैं। लेकिन जब हम संख्या से मतलब किसी पूर्ण वर्ग संख्या से वर्गमूल ज्ञात करते हैं तो दशमलव का अंक निर्धारित करने के लिए दो से भाग देते हैं, दो से भाग देते हैं, भाग देते गए, दशमलव का अंक निर्धारित करते गए। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप मेरी इस बात को समझ पा रहे हैं। अगर समझ पा रहे हैं तो एक प्रश्न हम इस पर भी करें जिससे कि आपको यह कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए।
एक नंबर लिया मैंने, इसका हमने कहा भैया इसका वर्गमूल ज्ञात कीजिए। वर्गमूल ज्ञात करने के दौरान सबसे पहला काम मैंने चेक किया कि दशमलव कितने अंकों पर लगा है। मैंने देखा कि दशमलव चार अंकों पर लगा है। हम खुश हो गए, हमने कहा ठीक है हम कर सकते हैं। हमने तुरंत इस संख्या को सात सौ चौरासी बनाया। जैसे सात सौ चौरासी का सामान्य विधि से वर्गमूल निकाला जाता है वैसे इसका भी निकाला जाएगा। निकाल दें, दो अंकों पर संख्या को सेट किया। यहाँ हमको पता है कि दो आएगा, नौ तो आए, तीन तो आएगा नहीं, यहाँ चार है, तो मेरे सामने थोड़ी सी कंफ्यूजन हुई दो और आठ को लेकर के। लेकिन जब हमने जब हमने इस दो का वर्ग किया तो चार मिला, चार में दो जोड़ा तो मेरा छह आया, छह सात से छोटा था तो मैंने बड़े का चुनाव किया, मतलब आठ को सेलेक्ट किया। आठ को सेलेक्ट किया, दो चार अंकों पर दशमलव लगा था, मैंने दो अंक पर दशमलव लगा दिया, पॉइंट टू एट इसका उत्तर हो गया। चार अंकों पर लगा था तो यहाँ पर दो अंकों पर लगाना तो हमारी मजबूरी थी, तो point zero zero point two eight इस प्रश्न का उत्तर हो गया। एक प्रश्न और लिया मेरे सामने, यहाँ पर फिर एक संख्या आई। पहली चीज मैंने बाकी डिजिट नहीं देखा, संख्या ना देखा, मैंने दशमलव का अंक देखा। दशमलव दो दो चार दो छह अंकों पर है, हमारी रिक्वायरमेंट पूरी है। हम लिखेंगे सात सात चार चार, सात सात चार चार। वर्गमूल ज्ञात करने के लिए हम यहाँ पर दो अंकों पे सोचेंगे। अब ध्यान दीजिएगा, सतहत्तर है, आपको पता है कि आठ अट्ठे चौसठ होता, नौ गुणे नौ इक्यासी होता, तो यहाँ पर सेट है कि आठ ही होगा। यहाँ चार को लेकर फिर कंफ्यूजन थी मेरे दिमाग में, दो और आठ को सोच करके कि आठ अट्ठे चौसठ, दो दूना चार होता है। आठ का वर्ग क्या, आठ का वर्ग चौसठ होता है और चौसठ में आठ अगर हम जोड़ेंगे तो बहत्तर होता है। बहत्तर इससे छोटा है तो आप बड़ी संख्या सोच लीजिए अट्ठासी। छह अंकों पर दशमलव लगा है तो आपको जरूरत था तीन अंकों पर दशमलव लगाने की। तीन अंकों पर दशमलव लगाएंगे, पॉइंट जीरो डबल एट इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। आप सब मेरी बात को खूब समझ पा रहे होंगे, खूब अच्छे से कर पा रहे होंगे। यही जो आपका भरोसा है, यही जो आपका साथ है, यही बना रहे, इसी की उम्मीद रहती है और यही हमको ऊर्जा देती है। मैं आप सबसे फिर से अनुरोध करूंगा कि आप सब लोग समय ना गंवाएं, बैच में रजिस्टर्ड होएं, हम लोग क्लास की इस जर्नी को स्टार्ट करें और श्योर है, प्रॉमिस है कि आपको सफलता के शिखर तक पहुंचाने में कोई कसर ना छोड़ेंगे। जितना संभव हो सकेगा, जो एक ह्यूमन पर्सन से संभव हो सकता है, जितना संभव हो सकेगा उतने हद तक जाने की कोशिश करेंगे। इसके साथ मैं जर्नी आज के सेशन को समाप्त करता हूं। नमस्कार।